Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So guys, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ की रिक्रूटमेंट निकली हुई है। मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस की नई भर्ती आई है 2021 के लिए, जिसकी आवेदन प्रक्रिया करने की अंतिम तिथि 11 फरवरी है और इसको आप 28 दिसंबर से इसका आवेदन स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसका आवेदन की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। अगर आप भी इसमें एक अपना एक बेहतर सिलेक्शन चाहते हैं, आप अपनी एक पोस्ट चाहते हैं, तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। 28 दिसंबर से 11 फरवरी 2020 वन 2021 11 फरवरी तक ये फॉर्म भरे जाने हैं। इसके अंदर एज लिमिट क्या है उसके बारे में भी क्लियर कट डिस्कस करेंगे। मेल और फीमेल दोनों प्रकार के कैंडिडेट इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, जिसको मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या-क्या दे रखा है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें, एट्थ टेंथ ट्वेल्थ पास इसमें मांगा गया है और इसके कंप्लीट डिटेल देखने वाले हैं। सो गाइज, आपको भी बता दें कि अगर भी आप भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आप अपनी सरकारी नौकरी चाहते हैं, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि उन फ्रेंड्स को भी, उन सभी दोस्तों को पता चल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, पहुँचते हैं अपने पेज पर। गाइज, सबसे पहले तो हम डिस्कस करने वाले हैं कि ये त्रिपुरा MTS Recruitment 2021 निकली हुई है। Name of the post, total vacancy, इसके अंदर मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस की भर्ती निकली है और कुल मिलाकर 2500 पदों पर यह भर्ती निकली हुई है, जिसकी एज लिमिट 18 से 41 वर्ष के स्टूडेंट्स कैंडिडेट इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। The upper age limit is relaxable by 5 years in case of SC, ST and PWD government servant candidates. इन सभी कैंडिडेट को इसमें 5 इयर्स का क्या है, एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। अगर इसकी पे स्केल के बारे में बात करें कि पे स्केल क्या है, तो पे बैंड 4840 यानी कि अड़तालीस सौ चालीस रुपये से लेके तेरह हज़ार रुपये तक इसमें पे स्केल है। जो कि ग्रेड पे की अगर बात करें तो चौदह सौ रुपये इसके अंदर ग्रेड पे देखने को मिला है। चलिए फ्रेंड्स, पहुंचते हैं अपने नेक्स्ट पेज पर। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके अंदर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वेरियस पोस्ट के लिए वेरियस तरीके से आपसे मांगा गया है, अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग है। तो जनरल कैटेगरी के लिए अगर बात करें तो class eighth standard pass from any recognised school से आपको पास होना चाहिए। मैट्रिक पास कैंडिडेट भी इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। For S C S T and P H physical handicapped candidates के लिए बात करें तो क्लास फिफ्थ अगर आप पास हैं तो भी आप इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें दो पार्ट हैं, स्टेज वन स्टेज टू। अगर एक पेपर की बात करें तो इसमें कुल मिलाकर 100 क्वेश्चन का पेपर होगा, जिसके अंदर 85 मार्क्स का रिटन एग्जामिनेशन होगा, जो कि आपके डिस्क्रिप्टिव टाइप में होगा। अगर नेक्स्ट शिफ्ट की, हाँ, नेक्स्ट बात करें तो इसमें 15 नंबर्स का यानी कि 15 मार्क्स का इसके अंदर इंटरव्यू होने वाला है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो इसके अंदर Application fees general category candidates के लिए दो सौ रुपये रखी गई है। S C S T and P W D candidate के लिए इसमें डेढ़ सौ रुपये फीस रखी गई है। The fee payment will be made through the online mode. केवल आप इसमें ऑनलाइन मोड से ही आप अपना फीस भर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब पहुंचते हैं अपने नेक्स्ट पेज पर। हाउ टू अप्लाई, आप इसको अप्लाई कैसे कर सकते हैं? तो eligible candidate to be submit their online application through Tripura government employment portal. तो आप इसको नोट कर सकते हैं, employment at dot Tripura dot government dot in पर आप 28 दिसंबर से लेके इसकी जो लास्ट डेट है 11/2/2021 तक आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। अगर नेक्स्ट पेज पर बात करें तो इसके अंदर मैंने आपको बता ही दिया है कि आपको एट्थ पास होना चाहिए, आप टेंथ पास मैट्रिक लेवल भी आपका पास होना चाहिए। इसके अंदर डिस्क्रिप्टिव पेपर और इंटरव्यू होगा, ये भी मैंने आपको क्लियर कट बता ही दिया है। चलिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ इसका। सो गाइज ये है इसका नोटिफिकेशन, थोड़ा सा मैं जूम करके दिखला देता हूं आपको। ये आप देख सकते हैं government of Tripura joint recruitment board Tripura JRBT ने ये भर्ती निकाली है। एमटीएस के पदों पर ये भर्ती निकली हुई है, मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर ये भर्ती निकली हुई है। कुल मिलाकर 2500 पदों पर ये भर्ती है। एडवर्टाइजमेंट नंबर देखें तो जीरो टू टू थाउजेंड ट्वेंटी है और इसके अंदर आप टोटल देख सकते हो 2500 प्लस पदों पर ये 2500 पदों पर ये भर्ती निकली हुई है। तो इसके अंदर Syllabus के बारे में भी कंप्लीट डिटेल दी गई है आपको कि Syllabus क्या है। इसमें आपको नॉलेज ऑफ बंगाली और Kokborok, arithmetic, addition, subtraction, multiplication, division इस टाइप से आपको होना चाहिए। थर्टी मार्क्स का पूछा जाएगा। Descriptive type O M R, M C Q, English language आपको आनी चाहिए, ट्वेंटी मार्क्स की पूछी जाएगी। और इसके अंदर general knowledge and current affair के भी पंद्रह और बीस क्वेश्चन टाइप में पूछे जाएंगे और पंद्रह नंबर का आपका इंटरव्यू होने वाला है। तो गाइज इसका ये तो नोटिफिकेशन था, आप देख सकते हैं इसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। अगर आप भी इसमें फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आप गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा की ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर अपना फॉर्म भर सकते हैं। गाइज आपको कैसा लगा वीडियो? मल्टीटास्किंग स्टाफ की नौकरी है, बेहतर नौकरी है, बहुत अच्छी नौकरी मानी जाती है और अगर आप भी भरना चाहते हैं तो आप इसको फॉर्म को भर सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा की ऑफिशियल वेबसाइट से। गाइज अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ख़ास तौर पर अगर सिलेक्शन ही चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।